good morning friends, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर कर रही हूँ पूजा और अभी सुबह के साढ़े सात बज रहा है और आज है दिन मंगलवार। तो चलिए फिर मैं पूजा पाठ अपना कर लेती हूँ और उसके बाद आप लोगों के साथ अपनी बातें इसी तरह मैं कंटिन्यू जारी रखूँगी। पूजा करने के बाद से सीधे मैं आ गई हूँ अपने किचन में और मैंने यहाँ पर एक साइड में चाय बनने के लिए रख दिया है और दूसरे साइड पर मैं बना रही हूँ बिट्टो के लिए ब्रेकफास्ट। मैं उसे सुबह नौ से दस के बीच में ब्रेकफास्ट करवाती हूँ, इसलिए आ, मैंने उसके लिए ही पहले यहाँ पर ब्रेकफास्ट बनने के लिए रखा हुआ है और बाद में मैं सबके लिए बनाऊँगी। और अभी सुबह के साढ़े आठ बज रहा है।
सो फ्रेंड्स, सुबह का सबका नाश्ता हो गया है और मैंने बिट्टू को भी नाश्ता करवा लिया है। और आज है मंगलवार। मंगलवार के दिन मेरा होता है फास्ट और मंगलवार के व्रत में मैं एक टाइम मीठा खाना खाती हूँ। तो मैं आज सोच रही हूँ कि मैं बनाऊँगी gulab jamun, जिसका भोग मैं हनुमान जी को भी लगा लूँगी बनाती हूँ। और बहुत दिनों से मेरे घर में gulab jamun बना भी नहीं है, तो मैंने सोचा चलिए मैं बना भी लेती हूँ और आप लोगों के साथ इसकी recipe भी शेयर करती हूँ कि मैं इसे कैसे बनाती हूँ। मार्केट में जो gulab jamun का पैकेट आता है उसी का मैं आज बनाऊंगी। बहुत सारे लोग gulab jamun जो पाउडर gulab jamun का मार्केट में आता है उसका पैकेट वाला gulab jamun तो बना लेते हैं, लेकिन परफेक्ट तैयार नहीं होता है। तो इस video में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि उसे हम लोग कैसे बनाएंगे कि एकदम बहुत ही टेस्टी और एकदम मार्केट के जैसे तैयार हो gulab jamun. तो फिर आप लोग मेरे साथ इस video में बने रहिए और देखिए आज मैं कैसे इसे बनाती हूँ। तो चलिए फिर उसके लिए चलते हैं किचन में और आज हम लोग बनाते
सो फ्रेंड्स, अब मैं आ गई हूँ अपने किचन में और मुझे gulab jamun बनाने के लिए जो जो चीज़ें चाहिए मैंने यहाँ पर रखा हुआ है। जैसे कि ये है चीनी, दूध, इलायची और चिरोली जो ड्राई फ्रूट्स के आते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है gulab jamun के पाउडर का पैकेट। इसे हम लोग जब भी लेंगे तो कोई अच्छी ही कंपनी के लेंगे। अगर gulab jamun का पैकेट तो हमारा gulab jamun बहुत ही अच्छा बनता है। सबसे पहले मैं gulab jamun के पैकेट को काट ले रही हूँ और इसे मैं पूरा नहीं बनाऊंगी, इसका हाफ gulab jamun मैं बनाऊंगी। तो ये 200 ग्राम का पैकेट है, तो यहाँ पर मैंने 100 ग्राम gulab jamun का पाउडर लिया है और इसी के हिसाब से मैं आप लोगों को सारे इसमें जो मैं इंग्रेडिएंट्स यूज कर रही हूँ वो बताऊंगी। तो अगर आप लोग पूरा पैकेट बना रहे हैं तो मैं जो भी चीज़ें बताऊंगी उसे आप लोग डबल कर लीजिएगा। मैं अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी सॉफ्ट होने तक। मैं इसमें एक बार में दूध नहीं डाल रही हूँ, नहीं तो फिर ये गीला हो जाएगा, इसलिए मैं इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और फिर मैं इसे गीले कपड़े से ढक करके 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी। और देखिए इसे मैं कैसे मिक्स कर रही हूँ। और मैं एक टिप्स आप लोगों को देना चाहूँगी, अगर आप लोग पैकेट वाला gulab jamun का पाउडर मार्केट से ला रहे हैं तो कोई अच्छा वाला लेकर आए, क्योंकि एक के साथ एक जो फ्री आता है उससे भी gulab jamun बन जाता है, लेकिन परफेक्ट दुकान के जैसे नहीं तैयार होता है। तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखें। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, मैंने इसका डो नहीं बनाया है। अब मैं इसे एक गीले कपड़े से ढक दे रही हूँ। मैंने कॉटन के कपड़े को हल्का सा गीला करके उसके सारे पानी को निकाल करके फिर इसे मैंने ढक दिया है। अब मैं इसे 10 मिनट के लिए इसी तरह छोड़ दूँगी और तब तक मैं यहाँ पर तैयार कर लूँगी gulab jamun के लिए चाशनी। उसके लिए मैंने एक कटोरा चीनी लिया है और उसी कटोरे से मैंने एक कटोरी पानी इसमें डाला है। अब इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। चीनी पानी मिलाने के बाद से अब मैं इसे अच्छे से मिला ले रही हूँ और यहाँ पर मैंने गैस के फ्लेम को हाई रखा है और अब मैं इसमें डालूँगी चार इलायची और इसे अच्छे से मिला लूँगी। चीनी जो है इसमें का अच्छे से घुल गया है तो अब मैं यहाँ पर गैस के फ्लेम को कर दूँगी एकदम स्लो और इसे 10 मिनट के लिए इसी तरह पकने दूँगी। gulab jamun का चाशनी बन रहा है, मैं यहाँ पर बना लूँगी gulab jamun के लिए गोले। उसके लिए मैंने जो ढक करके इसे रखा था उसके कपड़े को हटा दिया है और फिर मैं इसे अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। मैंने यहाँ पर फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, नहीं तो इसीलिए मैंने इसे फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। और अब मैंने अपने हथेली पर एक बूंद तेल लगा लिया है और इसके अच्छे से गोले तैयार कर लूँगी और इस बात का ध्यान रखेंगी गोले कहीं से भी क्रेक ना हो और अच्छे से एकदम गोले बने। और इस तरह से मैं सारे गोलों को बना लूँगी और आप लोग मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए और I wish कि आप लोगों को आज का मेरा ये वीडियो अच्छा लगे। अब मैं एक बार चाशनी को चला करके देख लूँगी ये हुए हैं कि नहीं। दस मिनट हो गया है और चाशनी जो है वो अच्छे से तैयार हो गया है। इसे हम लोग बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे। दस मिनट हो गए हैं और चाशनी एकदम अच्छे से तैयार हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी चिरोली और गैस को कर दूँगी बंद। और चाशनी को हम लोगों को एकदम गाढ़ा नहीं बनाना है, इस बात को हम लोग ध्यान में रखेंगे। अब मैंने गैस पर रख दिया है कढ़ाई को और इसमें मैं डालूँगी ऑयल। चाशनी जो है वो बन के तैयार हो गया है और ऑयल जब गर्म हो जाएगा फिर मैं इसमें फ्राई कर लूँगी gulab jamun को। और इस बात को हम लोग ध्यान में रखेंगे कि ऑयल में से धुआँ नहीं निकलना चाहिए। हम लोग इसे ऐसा गर्म करेंगे, नहीं तो धुआँ अगर निकलने लगेगा तो हम लोग का gulab jamun जो है वो पूरा जल जाएगा। अब मैं एक एक करके सारे gulab jamun को इसमें डाल दे रही हूँ। जब सारे gulab jamun मैं इसमें डाल दूँगी तो फिर मैं इसे हल्के हाथों से कंटिन्यू चलाती रहूँगी जब तक कि ये थोड़ा सा गोल्डन कलर का ना हो जाए। और यहाँ पर मैंने गैस के फ्लेम को मीडियम पे रखा हुआ है और कुछ इस तरह से हम इसे चलाते रहेंगे। इस तरह से अगर हम चलाते रहेंगे तो हमारे जो gulab jamun है वो चारों तरफ से बहुत अच्छे से फ्राई होंगे। सारे gulab jamun जो है वो बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं। देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है इसमें। अब मैं इन सभी को निकाल लूँगी और फिर मैं बचे हुए gulab jamun को भी इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। यहाँ पर मैंने गैस के फ्लेम को कर दिया है एकदम स्लो, क्योंकि अभी थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा गर्म हो गया था, इसलिए मैं दोबारा जब इसमें gulab jamun फ्राई करूँगी तो यहाँ पर मैं गैस के फ्लेम को कर दूँगी एकदम स्लो और इसे भी मैं उसी तरह से फ्राई कर लूँगी। सारे gulab jamun अच्छे से फ्राई हो गए हैं। मैंने यहाँ पर चाशनी को गैस पर एक बार हल्का गर्म होने के लिए रखा है क्योंकि ये थोड़ा सा ठंडा हो गया था इसलिए। और मैंने यहाँ पर एक गमला लिया है, उसमें सारे gulab jamun को डाल दिया है और जब चाशनी हल्का सा गर्म हो जाएगा तो उसे भी मैं इसमें डाल दूँगी। और हम लोग चाशनी को बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करेंगे अभी। चाशनी हल्का सा गर्म हो गया है, मैं गैस को कर दूँगी बंद और इसे मैं छान लूँगी गमले में, जिसे मैंने पहले से gulab jamun डाल दिया है। और इसे अच्छे से मिलाने के बाद से मैं इसी तरह इसे छोड़ दूँगी कि मेरे जो gulab jamun है वो अच्छे से चाशनी को सोख कर लें, तो इसी तरह मैं इसे छोड़ दूँगी। अब मैं इसे इसी तरह से छोड़ दूँगी एक घंटे के लिए और एक घंटे के बाद ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट तैयार हो जाएगा gulab jamun हमारा। अगर आप लोगों को तुरंत इसे खाना है तो इसे गैस पर बैठा करके इसमें एक बॉयल ला दें तो तुरंत ही ये सॉफ्ट हो जाता है। लेकिन मेरे पास अभी टाइम है तो मैं इसे इसी तरह छोड़ दूँगी सॉफ्ट होने के लिए। सो फ्रेंड्स, मेरे जो gulab jamun है देखिए कितने अच्छे से तैयार हो गए हैं। देखिए कितना सॉफ्ट ये तैयार हुआ है और मैं आप लोगों को एक निकाल करके दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे से ये कट जा रहा है एक बार में ही और रियली बहुत ज़्यादा ये सॉफ्ट तैयार हुआ है। आप लोग एक बार इसे इस तरह ज़रूर बनाएं और चलिए फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ एक बार इसे कि कैसा ये तैयार हुआ है और ये आप लोगों के लिए पहला बाइट। सो फ्रेंड्स, आई विश कि आप लोगों को आज का मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो और इस तरह से एक बार आप लोग gulab jamun ज़रूर बना करके ट्राई करें। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम परफेक्ट दुकान के जैसे तैयार होता है ये।
सो फ्रेंड्स, इसी के साथ आज के मैं अपने इस blog कहीं पर करती हूँ एंड, और मैं आप लोगों से मिलती हूँ अपने नेक्स्ट blog में। आई होप कि आज का मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइस लाइक करें, कमेंट करें और मेरा चैनल अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो आप लोग देख पाओगे। तो मैं आप लोगों से मिलती हूँ अपने नेक्स्ट blog में। तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स एंड अपना ख्याल रखें। एंड।